नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कुंडली देखते वक्त क्या-क्या देखें, वो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूं। पिछली वीडियोस में मैंने काफी पॉइंट्स बताए हैं, मेरे ख्याल पाँच छह वीडियो हो चुकी हैं, अगर आपने ना देखी हो तो देख ले। और उसमें बहुत कुछ समझाया है कि क्या-क्या चीज हमको ध्यान में रखनी चाहिए कुंडली देखते वक्त और क्या चीज हमको इग्नोर कर देनी चाहिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज लास्ट वीडियो से कुछ मैंने आपको प्रश्न बताए थे कि जातक आपके पास आता है और प्रश्न करता है कि साहब मुझे आपसे ये प्रश्न करना है कि मुझे जायदाद कब मिलेगी, मुझे धन कब मिलेगा, उसके जवाब कैसे देने हैं, वो भी मैंने आपको कुंडली में पीछे प्रश्नों में बताए हुए हैं। उन्हीं प्रश्नों की श्रृंखला में हम लोग आगे चल रहे हैं। आज आगे प्रश्नों को बढ़ाते हैं। मान लिया कोई जातक आपके पास आता है और वो आपसे कहता है कि साहब मेरे मंगल की दशा चल, और मंगल जो है, क्योंकि आज की डेट में क्या है कि छोटी मोटी यूट्यूब के कारण astrology की नॉलेज छोटी मोटी तो हर किसी को, तो वो आके आपसे बोलता है साहब मेरे मंगल की दशा चल रही है और मंगल जो है मेरा भाग्येश है और पंचमेश है, यानी नवे भाव का स्वामी है और पंचम भाव का स्वामी है, और डी वन के अंदर भी मंगल अच्छी जगह प्लेस, तो भी मुझे कष्ट हो रहे हैं, केंद्र में है डी वन के अंदर, डी वन चार्ट में। तब उसका कहना बिल्कुल सही है कि भाग्येश भी है, पंचमेश भी है, और भाग्येश की दशा किसी को मिल जाए तो वारे न्यारे होते हैं, लग्नेश की दशा किसी को मिल जाए तो वारे न्यारे होते हैं, या लगन के लग्नेश के मित्र की दशा किसी को मिल जाए तो बहुत अच्छा होता है। तो वो यही कह रहा है, वो कोई गलत नहीं कह रहा, वो ये कह रहा है कि साहब मंगल की दशा चल रही है, वो भाग्येश है मेरा और केंद्र में भी है, पोजीशन भी उसकी अच्छी है और उसका त्रिकोण का स्वामी भी है, तो फिर मेरे साथ प्रॉब्लम क्यों हो रही है, फिर प्रॉब्लम क्यों हो रही है? अब ये बात देखने की है, तो इसके लिए फिर आपको गोचर को भी देखना पड़ेगा। हो सकता है कि मंगल जिसकी दशा चल रही हो वो शनि राहु से दृष्ट हो या नीच का बैठा हो गोचर में, या अस्त हो। मतलब गोचर में अगर मंगल पीड़ित है तो उस वक्त तक, जब तक वो पीड़ित है उस वक्त तक कुछ शुभ प्रभाव कम रहेंगे मंगल के। जब वो उस अवस्था से निकल जाएगा, मान लिया सूर्य से अस्त है तो कुछ प्रभाव कम हो जाए। अब उस सूर्य से अस्त के केस में, क्योंकि 45 दिन में मंगल एक राशि को छोड़ देता है, मंगल वहां से हट गया और ऐसी जगह आ गया जहां वो पीड़ित नहीं है, दो या दो से अधिक ग्रह, एक ग्रहों से आपको नहीं लगाना है, दो या दो से अधिक ग्रहों से अगर पीड़ित है तभी लगाना। पीड़ित में आपको युत भी देखना है, दृष्टि भी देखनी है कि किसके साथ युत है, किस किसकी दृष्टि है, तो वो चीज देख के आप बता सकते हैं कि हाँ प्रॉब्लम क्यों। तो जो अंतरदशा चल रही है हमारी या जो प्रत्यंतर दशा हमारी चल रही है, इंस्टेड के हम उसको देख के बोल दें जन्म कुंडली से कि भाई आपकी अंतरदशा भाग्येश की चल रही है या पंचमेश की चल रही है या लग्नेश की चल रही है, तो उसको एक बार गोचर में भी चेक कर लें क्या भाग्येश या पंचमेश या लग्नेश आपका जिसकी दशा चल रही है अंतरदशा वो पीड़ित तो नहीं। अगर गोचर में वो दो या दो से अधिक ग्रहों से पीड़ित है तो उस केस में जब तक वो पीड़ित है तब तक आपको शुभ फल उसके नहीं मिल पाएंगे। तो ये ध्यान रखना बहुत जरूरी। दूसरा क्वेश्चन आता है कि साहब कई लोग कहते हैं कि साहब मुझे अपने पिता से परेशानी है या भाई से परेशानी है, क्यों? तो देखिए चेक करें कि पिता का कारक कौन होता है, सूर्य, और भाई का कारक कौन होता है, मंगल, ये हम जानते हैं। अगर उनके साथ शनि तो होगी, सूर्य के साथ शनि तो पिता से परेशानी होगी। शनि जो है दुख का कारक है, सूर्य पिता का कारक, मतलब पिता से दुख होगा, पिता से प्रॉब्लम होगी, पिता से समस्या होगी। मंगल के साथ शनि तो भाई से परेशानी होगी। तो शनि जिस भी ग्रह के साथ हो, वो ग्रह जिस जीव को प्रकट करता है उससे प्रॉब्लम हो, आप ये ध्यान रखें। गुरु के साथ शनि तब क्या होगा, संतान से परेशानी हो सकती है, पति से परेशानी हो सकती है, क्योंकि गुरु संतान का भी कारक है, गुरु पति का भी कारक है, तो वो भी ध्यान देना है। बुध के साथ शनि तो बुध बहन का कारक है, मामा कारक भी है, तो मामा से परेशानी हो सकती है अगर बुध और शनि साथ साथ हो। तो आपको astrology में इस तरीके से देख, ग्रह को देखें, खाली यही ना सोचें कि भाई बुध और शनि है तो बहुत बढ़िया हो गया मेरा, या बुध और शनि है तो पता नहीं कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ, इस तरह से ना देखें। आप ग्रहों को देखें कि भाई ग्रह जो बैठे हैं वो युति किन किन ग्रहों की है। बुध और शनि की युति है, बुध किस चीज का कारक है, शनि किस चीज का कारक है, उन दोनों को मिक्स करके कुछ रिजल्ट बोले। फिर फिर ये देखें कि बुध कालपुरुषी कुंडली में किन भावों का स्वामी है, शनि कालपुरुषी कुंडली में किन भावों का स्वामी है, वो भाव नोट कर ले, उन भावों को मिक्स करके कुछ रिजल्ट बोले। और फिर ये भी देखें कि तत्कालिक पत्रिका में जो पत्रिका आप देख रहे हैं उसमें बुध किन भावों का स्वामी है और शनि किन भावों का स्वामी है, उसके हिसाब से रिजल्ट बोले तो आपका प्रेडिक्शन बिल्कुल सही आए, कहीं कोई दो राय वाली बात उसमें नहीं रह जाए। तो आपको ध्यान देना है इन सब। तो परेशानी का कारण तो मैंने बताया कि अगर शनि किसी भी ग्रह के साथ बैठा हो और वो ग्रह जिस जीव को रिप्रेजेंट करता हो उस जीव से परेशानी होती है, ये ध्यान देने वाली बात। अब वो क्वेश्चन करता है कि देखिए मुझे धन मिलने में परेशानी होगी क्या? तो वैसे तो देखिए कोई भी भाव से संबंधित वो प्रश्न पूछता है, मान लिया किसी भाव से संबंधित प्रश्न पूछता है कि साहब मेरे स्वास्थ्य में परेशानी होगी क्या, आप कैसे निकालें? या तो ये देखें भाव तुम्हारा कैसा है, पहला भाव भावेश कैसा है, कारक कैसा है, सूर्य कैसा है, वो सब चेक करके आप बताएंगे। दूसरा तरीका ये है कि लग्नेश और अंतरदशानाथ का एक्सिस देखें। लग्नेश और अंतरदशानाथ, जिस ग्रह की अंतरदशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है उसका लग्नेश के साथ एक्सिस देखें। अगर छह आठ का एक्सिस हो या दो बारह का एक्सिस हो तो उस केस में आपके स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है। अगर मंगल की दशा चल रही है और लग्नेश आपका शुक्र है और शुक्र और मंगल की छह आठ का एक्सिस बनता है तो मंगल की दशा में आपको स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है, भले ही मंगल आपका पहला भाव एक्टिव कर रहा हो या ना कर रहा हो। तो किसी भी भाव का रिजल्ट जानने के लिए आप देखिए कि उस भाव के स्वामी का अंतरदशानाथ के साथ कैसा एक्सिस है। पहले तो डी वन में चेक कीजिए और फिर गोचर में चेक कीजिए। अगर गोचर में भी छह आठ का एक्सिस आ गया तो फिर तो शर्तिया परेशानी, हंड्रेड परसेंट परेशानी। डी वन के अंदर ठीक है लेकिन गोचर में छह आठ का एक्सिस है तो कुछ कम परेशानी है, परेशानी तो होगी लेकिन कुछ कम परेशानी होगी, माइनर हेल्थ इश्यू हो जाएंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है हर हालत में। अब जैसे इसमें एक एग्जाम्पल दिया है चार्ट के अंदर ही कि माना शनि की अंतर्दशा है, उसको हर भाव से चेक करें कि शनि जो है वो हर भाव के स्वामी से कैसा बैठा। अगर धन से संबंधित प्रश्न पूछना है तो धन भाव के स्वामी से पूछे, धन भाव के स्वामी से उसका एक्सेस देखें। अगर धन भाव के स्वामी से उसका एक्सेस छह आठ का है तो धन संघर्ष से मिलेगा, पीड़ा से मिलेगा, सिंपल से सिद्धांत है। तो आपको ये दो चीजें डी वन चार्ट में भी देखने हैं और डी नाइन चार्ट में भी देखना है और गोचर में भी। अगर डी वन और गोचर एटलीस्ट डी नाइन को एक बार अगर आप इग्नोर भी कर देते हैं तो डी वन और गोचर में दोनों में अगर सेम रिजल्ट आता है तो उस केस में फिर आप कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट परेशानी जिस भी भाव से अंतरदशा नाता गोचर छह आठ का बन रहा है। तो कुंडली आपके पास आई जैसे ही आपने देखी कि भैया इसकी अंतरदशा मंगल की चल रही है या इसके अंतरदशा शुक्र की चल रही है, तो उसमें देखो शुक्र किस किस भाव के साथ कौन कौन सा एक्सिस बना रहा है। नोट कर लो भाई, शुक्र इस भाव के साथ छह आठ बना रहा है या इस भाव के साथ दो बारह का एक्सिस बना रहा है, नोट कर लिया। फिर उसको गोचर में देखो कि इसके साथ इस भावेश के साथ एक्सिस छह आठ का है या इस भावेश के साथ एक्सिस दो बारह का है, जो आपने डी वन चार्ट में देखा, वहां भी अगर यही है तो आप कह सकते हो कि भाई इस भाव से संबंधित परेशानी आपको होनी हंड्रेड परसेंट लाज। तो ये था बहुत इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बताया प्रश्न के बारे में। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट प्रश्न बताऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूं आपको ये प्रश्न समझ में आए होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको देखते रहिए। और इसके अलावा ये सूचना मैं देना चाहता हूं कि इस नवंबर के महीने से हम लोग एक एडवांस astrology का बैच स्टार्ट कर रहे हैं। आप में से जो भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पर नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री।